Hello everyone, welcome back to my channel. तो फ्रेंड्स, आज मैं बहुत ही खूबसूरत प्लांट के बारे में बताने वाली हूँ। बिगिनर्स के लिए बहुत ही परफेक्ट प्लांट है और जो लोग ज़्यादा प्लांट की केयर नहीं कर सकते उनके लिए भी ये बहुत ही अच्छा प्लांट है। दूसरी बात, ये फ्लावरिंग के लिए बहुत अच्छा ऑप्शन भी है क्योंकि ये ग्रीन फ्लावर के जैसे ही दिखता है दिखने में। तो ये देखिए, बहुत ही लश ग्रीन इस तरह का ये प्लांट है और इस प्लांट का नाम है callisia फ्रेग्रेंस के नाम से इस प्लांट को जाना जाता है और दूसरा इसका नाम chain plant के नाम से भी जाना जाता है। chain plant इसे क्यों कहते हैं तो वो मैं वो मैं आगे आपको वीडियो में बताऊंगी। तो ये देखिए, इस तरह से मेरे बालकनी में स्टैंड स्टैंड है और स्टैंड में नीचे के साइड में मैंने पूरे इसमें इसे इस chain plant से मैंने भर दिया है कि मेरे यहाँ कबूतर आते हैं और नीचे जो भी प्लांट में रखती हूँ, स्टैंड में नीचे जो भी प्लांट में रखती हूँ वो ख़राब कर देते हैं। इस वजह से मैंने यहाँ पे ये chain plant लगा दिया है और ये दिखने में बहुत खूबसूरत दिखता है। जब मैं यहाँ पे बालकनी में शूट करती हूँ तो मुझे इसका बैकग्राउंड भी मिल जाता है, तो ये बहुत सुंदर दिखता है। वीडियो में देखने में भी बहुत खूबसूरत दिखता है। पॉट इसे किस तरह के चाहिए तो मैं मैंने हर तरह के पॉट में इसे लगाया हुआ है, वो हम आगे देखेंगे। तो ये देखिए, इस तरह से मैंने ये एक बाउल में लगा हुआ है। आपका garden डेकोरेटिव करना है तो इस तरह के आप छोटे छोटे पॉट में लगा के इसे स्पेस है वहाँ पे आप ये रख दे तो बहुत खूबसूरत दिखता है। वैसे ग्रोथ की बात करें तो स्लो ग्रोइंग प्लांट है। ये देखिए मैंने ये देखिए मैंने इसे कप में भी लगाया है और इस कप में बिल्कुल भी ड्रेनेज होल नहीं है। बिना होल के कप में मैंने इसे लगाया है कि इस इस तरह के कप में भी इसे आप लगा सकते हैं, बहुत ही खूबसूरत दिखता है। एक डेढ़ साल से इसी कप में ये लगा हुआ है और देखिए इसकी ग्रोथ भी बहुत अच्छे से हो रही है क्योंकि इसे पानी कम चाहिए और वैसे भी ये बिना ड्रेनेज होल का कप है तो इसे पानी वैसे भी कम देना है। कप में भी ये लग सकता है और बहुत खूबसूरत दिखता है। मेरे यहाँ पे स्टैंड में मैं जहाँ पे छोटी सी भी जगह है तो वहाँ पे ये कप रख देती हूँ तो दिखने में ये बहुत ही खूबसूरत दिखता है। डेकोरेटिव पीस करके आप इसे लगा सकते हैं। दूसरा, ये इस तरह से हैंगिंग बास्केट इसके बहुत ही अच्छी बनती है। इस हैंगिंग बास्केट में भी मैंने ड्रेनेज होल नहीं बनाए हैं तो इस वजह से मैं पानी बहुत कम देती हूँ इसे, इस वजह से इसके पत्ते थोड़े से येलोइश है। इसे chain plant क्यों जा क्यों कहते हैं तो इस तरह से आप देख रहे होंगे इसके इस तरह से चेन निकलती है और इसके चेन के टिप में इस तरह से पफ निकलते हैं। इसी तरह से इसका प्रोपोगेशन करा किया जाता है। बस इस तरह से इसका ये चेन निकाल लो और इसका यहाँ से कट कर दो और किसी भी सॉइल मिक्स में आप इसे लगा दो तो ये लग सकता है। एक बार आपके घर में ये प्लांट आ गया तो ये कभी भी आपके घर से नहीं जाएगा। प्रोपोगेशन इसी इसका इसी तरह से होता है। सॉइल की बात करते हैं तो इसे कोई स्पेशल सॉइल मिक्स की ज़रूरत नहीं है। मेरे यहाँ हर तरह की सॉइल मिक्स में ये लगा हुआ है। रेड मिट्टी में भी लगा हुआ है। रेड मिट्टी में थोड़ा सा पानी का ध्यान रखना पड़ता है क्योंकि रेड मिट्टी बहुत ज़्यादा सौगी हो जाती है क्योंकि वो चिकनी होती है इस वजह से। तो एक बार उसमें पानी डाल दिया तो मैं जब तक उसका पानी सूखता नहीं तब तक मैं इसमें पानी नहीं डालती हूँ। बाकी मेरा, बाकी जो आपके एरिया की जो भी garden सॉइल होती है ब्लैक कलर की या ब्लैक कलर की सॉइल या भूरी कलर की सॉइल तो उसमें भी आप लगा सकते हैं। वेल ड्रेन सॉइल है तो वेल एंड गुड। और अगर कोई स्पेशल सॉइल मिक्स बनाना चाहते हैं तो वो भी आप बना सकते हैं, वैसे कोई ज़रूरत नहीं है। खाद की इसे भी कोई ख़ास ज़रूरत नहीं है। वैसे आप काउडंग कंपोस्ट या वर्मी कंपोस्ट या लीफ कंपोस्ट आप ये इसे दे सकते हैं। मैंने, मैं कोई खाद नहीं देती हूँ, फिर भी ये प्लांट बहुत अच्छे से चल रहा है और बहुत ही हार्डी प्लांट है, लो मेंटेनेंस प्लांट है, कोई इसे केयर की ज़रूरत नहीं है। कोई भी इस प्लांट को लगा सकता है और आप ज़रूर लगाएं इस प्लांट को, क्योंकि ये आपके घर के ग्रीनरी बढ़ा देता है। इसका ग्रीन कलर भी बहुत ही खूबसूरत है, एकदम लश ग्रीन कलर है। तो इस तरह से आप लगा सकते हैं। अब ये मेरे पास एक पॉट मेरा खाली पड़ा था तो मैंने इसके पफ मेरे हाथ से टूट गए थे तो ये मैं इसमें लगा दे रही हूँ। विंटर सीजन के प्लांट की सॉइल है तो ये खाली पड़ी थी तो मैंने इसमें ये खाली खाली पड़ा था ये पॉट तो मैंने इसमें ये लगा दिया है। एक छोटा सा सिरामिक का प्लांटर है मेरे पास जो एलिफेंट शेप से, एलिफेंट शेप में है, इसमें भी मैं ये लगा दूँगी। इसमें ये प्लांट इस तरह से रख दिया है, बस इसमें मैं पानी डालूंगी और कुछ करने की ज़रूरत नहीं है, फिर भी ये प्लांट लग जाएगा और बहुत ही खूबसूरत दिखता है। वैसे भी वाइट और ग्रीन कलर का कॉम्बिनेशन बहुत खूबसूरत दिखता है। एफिड्स की बात करते तो मैंने इसमें कोई एफिड्स अटैक अभी तक नहीं देखा है, बिल्कुल भी नहीं देखा है। ये एक बहुत अच्छी बात है कि इसमें कोई एफिड्स अटैक नहीं होता है, तो इस वजह से भी आप ये प्लांट लगा सकते हैं। और दूसरी बात, ये प्लांट एक बार आपके घर में आ गया तो ये आपके घर से कभी भी नहीं जाएगा, कभी भी नहीं जाएगा। ये प्लांट किस वजह से मरता है तो ये ओवर वाटरिंग की वजह से ही मर मर सकता है। वैसे ये प्लांट आप ऐसे निकाल के आप कहीं पर भी रख दो तो भी ये प्लांट अपने आप में जड़ें पकड़ लेता है और grow कर लेता है। पानी एक महीने तक भी इसे पानी नहीं देंगे तब भी ये प्लांट बिल्कुल भी ख़राब नहीं होगा, ना इसके पत्ते मुरझाएंगे, पीले पड़ेंगे और उसके बाद ब्राउन हो जाएंगे, लेकिन ये प्लांट कभी भी नहीं मरेगा। इस तरह का बहुत ही खूबसूरत, बहुत अच्छा लगता है मुझे ये प्लांट, बहुत ही हार्डी प्लांट है। तो आप ये प्लांट कोई भी लगा सकता है, तो आप अपने घर में ज़रूर लेकर आए अपने घर पे। अगर आपका बंगलो है तो बंगलो के बाहर एक लेन में इसे, इसका कंपाउंड बना ले एक लेन में, तो ये बहुत ही खूबसूरत दिखता है। तो इस तरह का ये प्लांट है और आप लगा सकते हैं, ज़रूर आपका, आपके घर में ये प्लांट ऐड करें और इसकी ग्रीनरी देखें। वैसे ये सन लविंग प्लांट है, पूरी धूप चाहिए इसे, विंटर सीजन इसका डोरमेंसी पीरियड है और तो ये अभी आप इस वक्त नर्सरी में ये प्लांट मिल जाता है, तो इस वक्त आप इसे लेकर आए और अपने घर में लगा दें। एक प्लांट लेकर आएंगे आपका पैसा वसूल हो जाएगा, इससे ये मल्टीप्लाई होते रहता है। तो इस तरह का ये प्लांट है, तो आप ज़रूर अपने घर पे लगाएं और समर सीजन में इसकी ग्रीनरी एंजॉय करें। और अगर ये वीडियो पसंद आया है तो एक सब्सक्राइब तो बनता है, और ये प्लांट पसंद आया है तो एक लाइक तो बनता है। Thanks for watching.